दांत में दर्द और मसूड़ों से खून आना एक आम बात है। हम कुछ घरेलू नुस्खों की मदद से इन दोनों समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। आपके घर की रसोई में ही कुछ ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो मसूड़ों से खून बहने और दांतों की समस्या को दूर करने में बहुत ज़्यादा लाभदायक हो सकती हैं। मसूड़ों से खून आना एक आम समस्या तो है ही, लेकिन ये किसी अन्य स्वस्थ समस्या का भी संकेत हो सकती है। कई बार मसूड़े के कमज़ोर होने से ज़्यादा तेज़ी से ब्रश करने और नकली दांत की वजह से भी मसूड़ों में खून आने की दिक्कत को देखा जा सकता है। हालांकि मसूड़ों से खून आना और उसको ठीक करने के उपाय हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं कि किस तरीके से आप अपने दांतों को मजबूत और अपने गम्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और अपने दांतों से निकलते हुए खून को किस तरह से आप रोक सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि मसूड़ों से खून आने के क्या लक्षण हो सकते हैं। मुंह और मसूड़ों के आसपास दर्द होना ये एक कारण हो सकता है। मसूड़े फूलना, छूने पर मसूड़ों में दर्द होना, दांतों और मसूड़ों के बीच ज़्यादा दूरी आना, मुंह से बदबू आना और दांत ढीले होना या हिलना मसूड़ों से खून आने के लक्षण होते हैं। आप अपने घर में मौजूद चीज़ों से भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे निजात पा सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको लेना होगा एक चम्मच नमक और एक कप आपको गर्म पानी लेना है। तो दोनों उन दोनों को आपको मिलाना है और दोनों में आपको मिलाने के बाद उससे करनी है कुल्ला। तो दोस्तों इसको आपको दिन में तीन से चार बार करना है अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है, और आपको कोई थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है तो आपको एक से दो बार दिन में करना है, जिससे आपको काफ़ी अच्छा महसूस होगा। और नमक में हमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जिससे कि हमारे मसूड़े की सूजन कम होती है और उसमें जो बैक्टीरिया होता है वो भी उससे साफ़ हो जाता है। उसके बाद दोस्तों आपको करना ये होगा, आपको लेना है एक चम्मच शहद और उसको अपने गम्स पर अप्लाई करना है, अपने दांतों पर अप्लाई करना है और उंगली से उस पर हल्की हल्की मसाज देनी है आपको। दोस्तों इससे क्या होगा, आपके मसूड़े मजबूत हो जाएंगे और दोस्तों आप।